नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद से Bollywood फिल्मों को Boycott करने का चलन थमने का नाम नहीं ले रहा। हाल ही में इस बहिष्कार का शिकार Aamir Khan की फिल्म laal singh chaddha और akshay kumar की फिल्म रक्षाबंधन को हो गई थी। यह दोनों ही फिल्में वैसे तो सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है, लेकिन इनका बहिष्कार सोशल मीडिया पर रिलीज से पहले से ही शुरू हो गया था। दोनों ही फिल्मों के बहिष्कार का असर इनके कलेक्शन पर भी देखने को मिल रहा है। अब इसी Boycott ट्रेंड में Bollywood के बादशाह shahrukh khan की फिल्म Pathaan का नाम भी शुमार हो गया है। shahrukh khan की मोस्ट अवेटेड फिल्म Pathaan साल 2023 में रिलीज होगी। हालांकि सोशल मीडिया पर अभी से फिल्म का बहिष्कार शुरू हो गया है। Twitter पर हैशटैग Boycott Pathaan तेजी से ट्रेंड कर रहा है। रिलीज से पहले ही फिल्म के Boycott को लेकर मेकर्स भी काफी परेशान हैं। वैसे तो अभी तक shahrukh khan के फिल्म के बहिष्कार का कोई कारण सामने नहीं आया है, लेकिन लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण के जेएनयू जाने वाले मामले को लेकर लोगों में गुस्सा है और इसी कारण Pathaan का Boycott हो रहा है। बता दें, shahrukh khan की फिल्म Pathaan में एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण मुख्य किरदार निभाती नजर आएंगी। इसके अलावा फिल्म में आशुतोष राणा, डिम्पल कपाड़िया और जॉन अब्राहम जैसे एक्टर्स भी नजर आएंगे। हाल ही में फिल्म से दीपिका पादुकोण का लुक सामने आया था, जिसमें एक्ट्रेस के हाथ में गन मौजूद थी। Pathaan में दीपिका के लुक को देखकर लग रहा है कि वो फिल्म में एक्शन में भरपूर होगी। सिद्धार्थ आनंद के डायरेक्शन में बनी shahrukh khan की फिल्म अगले साल 25 जनवरी को रिलीज होगी। krk ने इस पूरे मुद्दे को लेकर ट्वीट किया है। krk Pathaan को लेकर जो है shahrukh khan पर कोई भी निशाना साधने का मौका छोड़ते नजर नहीं आते हैं और ऐसे में उनका ट्वीट जो है वो देखने के लिए मिल रहा है, जिससे साफ स्पष्ट हो चुका है कि, अ, जो है krk वो shahrukh khan को लेकर बयानबाजी करते नजर आ रहे हैं। अब krk ने ट्वीट करके लिखा है कि प्रेडिक्शन 82, अब मैं ये कह सकता हूँ 100% गारंटी के साथ कि shahrukh khan की फिल्म Pathaan भी laal singh chaddha की तरह एक बड़ी डिजास्टर साबित होगी। खान के Boycott की उठाई मांग तो, अ, जो मांग उठाई गई तो CM Yogi के गुरु भाई को जान से मारने की धमकी भी मिलने लगी है, जिसके बाद ये मामला और भी ज्यादा भड़क गया है। वहीं आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर कई सारी तस्वीरें साझा की गई, जिसमें यह कहा जा रहा है कि shahrukh khan ने पाकिस्तान के लोगों को सलाम भेजा था, उनकी फिल्मों को देखने के लिए कहा था। फिर shahrukh khan ने उरी अटैक के बाद एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस को भी अपनी फिल्म में जो है, अ, लॉन्च किया, जिस फिल्म में आपको पता हो कि राई-, रईस फिल्म थी जिसमें जालिमा गाना था और उसमें एक पाकिस्तानी एक्ट्रेस ने फर्स्ट टाइम जो है Bollywood डेब्यू किया था, तो उसको लेकर भी लोग जो है बयानबाजी कर रहे हैं। फिर इंटॉलरेंस बढ़ गया है, इस बयान पर भी shahrukh khan को घेर रहे हैं। फिर shahrukh khan को जो है कई सारे और मुद्दे जो है जिस तरीके से पैसे की जरूरत पड़े, पैसे के डोनेशन पाकिस्तान को करता है, उस मामले को लेकर भी घेर रहे हैं। तो कई सारे वजह है इस फिल्म को Boycott करने की जो लोग साझा कर रहे हैं। और उसमें एक और वजह यह भी है कि जो लीड रोल है shahrukh khan और दीपिका पादुकोण का, तो दीपिका पादुकोण जेएनयू में गई थी, इसे लेकर भी लोगों में काफी ज्यादा जो है आक्रोश है। यही नहीं, आज के समय में Bollywood की हर नई फिल्म सोशल मीडिया यूजर्स के निशाने पर है। बीते काफी समय से Aamir Khan की फिल्म laal singh chaddha का सोशल मीडिया पर जमकर विरोध हो रहा है। जहां एक तरफ Twitter पर laal singh chaddha boycott ट्रेंड कर रहा है, तो वहीं सड़कों पर भी इस फिल्म के विरोध पर लोग उतरे हैं। लेकिन अब यूजर्स के निशाने पर Aamir Khan के बाद Bollywood के किंग shahrukh khan की अपकमिंग फिल्म Pathaan भी आ गई है। Twitter पर इस फिल्म का जमकर विरोध शुरू हो गया है। इसकी वजह भी आपको बताते हैं। आज बता दें शनिवार के दिन में ही laal singh chaddha के साथ ही shahrukh khan की फिल्म Pathaan भी अचानक ट्रेंड करने लगी है। इस फिल्म के खिलाफ लोगों ने कई सारे ट्वीट किए हैं और ज्यादातर यूजर्स ने अपने ट्वीट्स पे साथ दीपिका पादुकोण की तस्वीर शेयर की है, जिसमें वह जेएनयू के बाहर खड़ी नजर आ रही है। ये तस्वीर तब की है जब दीपिका अपनी फिल्म छपाक का प्रमोशन करने जेएनयू गई थी और वहां पर छात्रों के प्रोटेस्ट में शामिल हुई थी। अभिनेत्री के इस कदम पर उन दो इन दिनों खूब बवाल हुआ था और लग रहा है कि अब आने वाले दिनों में फिल्म Pathaan को भी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। इसके अलावा shahrukh khan और Bollywood Boycott की वजह से भी Pathaan लोगों के निशाने पर है। एक यूजर ने दीपिका पादुकोण की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, कभी नहीं भूलेंगे। दूसरे यूजर ने लिखा, मैं सभी हिंदुओं से Pathaan को Boycott करने का अनुरोध करता हूं। वहीं एक अन्य यूजर ने Pathaan का पोस्टर शेयर करते हुए लिखा, अगली यस यूजर्स ने हैशटैग Boycott Pathaan लिखा। shahrukh khan की फिल्म Pathaan अगले साल 25 जनवरी को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। इस फिल्म में shahrukh khan और दीपिका पादुकोण के अलावा जॉन अब्राहम भी दिखाई देंगे। इसके अलावा shahrukh khan की दो और बड़ी फिल्में 2023 में सिनेमाघरों में दस्तक देगी, जिसमें जवान है जो 2023 में 2 जून को रिलीज होगी। इसके बाद राजकुमार हिरानी के निर्देश में बन रही डंकी है, यह फिल्म भी अगले साल 23 दिसंबर को रिलीज होगी। यानी बैक टू बैक कई सारी फिल्में shahrukh khan की आने वाली है। सभी को पता है कि shahrukh khan की फैन फॉलोइंग काफी ज्यादा है। ऐसे में ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि जिस तरीके से जो Boycott का असर है laal singh chaddha की फिल्म के ऊपर देखने के लिए मिला है, क्या उसी Boycott का ट्रेंड का असर shahrukh khan की फिल्म Pathaan पर देखने के लिए मिलता है कि नहीं, क्योंकि लगातार लोग जो है अब hashtag boycott lal singh chaddha के बाद हैशटैग जो है Pathaan को ट्रेंड करते नजर आ रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें कि जो है shahrukh khan की मुश्किलें भी बढ़ती नजर आ रही है। लगातार आपको बताएं कि जिस तरीके से laal singh chaddha की जो ओपनिंग हुई फिल्म की, उसके बाद रिलीज के बाद 2 दिन हो चुके हैं, इसके बाद भी कलेक्शन में भारी गिरावट है, क्योंकि लोग लगातार फिल्म को Boycott कर रहे थे। 1000 से ज्यादा स्क्रीन कैंसिल कर दिया गया है। जो कॉम्प्लेक्स जो आपको बता दें कि सिनेमाघरों के मालिक हैं, उन्होंने भी इस फिल्म के नहीं जिस तरीके से प्रसारित हो रहे थे, जिस तरीके से लोग नहीं आ रहे थे, उसको देखते हुए उन्होंने कई सारे शोज़ को कैंसिल कर दिए। कई कई बड़े हॉल में सिर्फ 10 से 15 लोगों ने ही टिकट खरीदी और वो फिल्म को देख रहे थे। कहीं कहीं पर तो लोगों के पैसे भी वापस कर दिए गए क्योंकि फिल्म चलाने के लिए ज़्यादा लोगों ने टिकट नहीं ली थी। तो साफ तौर पर जो है ये मामला अब बढ़ गया है काफ़ी ज़्यादा। ये मामला जो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा तूल पकड़ता नजर आ रहा है और ऐसे में इस ये ट्रेंड भी कर रहा है। और साफ तौर पर laal singh chaddha को उसकी फिल्म आने से पहले, रिलीज होने से पहले से इसे Boycott किया जा रहा था। और इसके बाद आपको बता दें कि अब जो है laal singh chaddha के ऊपर Boycott का असर देखने के लिए मिल रहा है। Aamir Khan कहिए, Kareena Kapoor कहिए, सभी ने फिल्म को लेकर काफी ज्यादा लोगों से विनती भी की थी कि लोग जाए फिल्म को देखें, फिल्म को देखने के बाद पसंद करना नापसंद करना उनकी बात है, फिल्म को एक बार जाकर देखें जरूर। लेकिन आज के वक्त में हम आपको बता दें कि इसका कोई असर नजर नहीं आ रहा है। फिल्म को जिस तरीके से प्रमोट की गई, जिस तरीके से कहा गया अच्छी स्क्रिप्ट है, अच्छी फिल्म है, ब्ला ब्ला बहुत सारी बातें कही गई, लेकिन उसके बावजूद फिल्म फ्लॉप होता नजर आ रहा है। अब ऐसे में laal singh chaddha का हाल बेहाल है। तो ऐसे में अब shahrukh khan की फिल्म जो है Pathaan, उसका नंबर अगला बताया जा रहा है और अब वो भी जो है ट्रेंड कर रहा है Boycott Pathaan को लेकर। तो अब Boycott के वजह से Bollywood का हाल बेहाल ही है। Boycott की वजह से laal singh chaddha की नैया डूब गई है। अब ऐसे में ऐसे Boycott का असर shahrukh khan की अपकमिंग फिल्म Pathaan पर कितना ज्यादा पड़ेगा ये तो आने वाले वक्त के साथ ही पता चलेगा। फिलहाल के लिए हमने आपको ये पूरा मामला जो है बड़े विस्तार से बताया है कि आज के वक्त में सोशल मीडिया हैंडल्स पर क्यों Pathaan को Boycott किया जा रहा है, लोगों का इसके पीछे का कारण क्या बताया जा रहा है और आने वाले वक्त के साथ इस पर जो भी अपडेट रहेगी हम उससे आपको रूबरू रखेंगे। फिलहाल के लिए इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर साझा करें।